नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे Germany की विदेश मंत्री एनालेना बेयरबॉक की Kashmir संबंधी उस टिप्पणी की जिस पर भारत ने नाराज़गी जताई है। अमेरिकी राजदूत डोनाल्ड ब्लूम की उस टिप्पणी की चर्चा अभी थमी भी नहीं थी जिसमें उन्होंने पीओके को एजेके कहकर कई बार वर्णित किया था कि Germany की विदेश मंत्री एनालेना बेयरबॉक ने दुनिया भर में आतंकवाद के प्रश्रयदाता के रूप में ख्यातिनाम Pakistan की सुर में सुर मिलाते हुए कश्मीर राग छेड़ा है। मौका था एक संयुक्त प्रेस वार्ता का, जो कि बर्लिन में शुक्रवार सात अक्टूबर को आयोजित हुई थी, जिसमें पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ Germany की विदेश मंत्री एनालेना बेयरबॉक भी मौजूद थीं। साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में Germany की विदेश मंत्री एनालेना बेयरबॉक ने Jammu- Kashmir पर पूछे गए एक सवाल के जवाब में कहा कि मेरा विश्वास से ये मानना है कि दुनिया में हर देश की भूमिका संघर्षों को समाप्त करने और यह सुनिश्चित करने की है कि हम शांति से भरी दुनिया में रहें। बेयरबॉक ने कहा कि मेरी अपील सिर्फ यूरोप की स्थिति को लेकर नहीं है, जहां पर रूस ने यूक्रेन के खिलाफ युद्ध छेड़ा हुआ है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम दूसरे इलाकों को भी देखें जहां पर तनाव और लड़ाई के हालात बने हुए हैं। Kashmir की चर्चा करते हुए बेयरबॉक ने कहा कि मैं कह सकती हूँ कि बिल्कुल Kashmir की स्थिति के संबंध में Germany की भूमिका और जिम्मेदारी है। हालांकि हम शांतिपूर्ण समाधान के लिए संयुक्त राष्ट्र की बातचीत का समर्थन करते हैं। इसके बाद Germany की विदेश मंत्री बेयरबॉक का कहना था कि दोनों देशों के बीच में हालांकि संघर्ष विराम लागू है और Germany उसका समर्थन करता है और भारत और तथा Pakistan से अपील करता है कि वो संघर्ष विराम और संयुक्त राष्ट्र के मार्ग का पालन करते हुए राजनीतिक बातचीत को आगे बढ़ाएं।
एनालेना बेयरबॉक ने कहा कि उनकी Pakistan के विदेश मंत्री से बात हुई है और उन्होंने बताया है कि भारत और Pakistan के बीच सीमा पार सहयोग में सकारात्मक संकेत देखने को मिले हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र प्रस्ताव और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के बिना Jammu- Kashmir समस्या का समाधान संभव नहीं है। Germany ने भारत के ऊपर ऐसी टीका टिप्पणी पहली बार नहीं की है। गत जुलाई में भी एक मीडिया कर्मी के मामले को लेकर उसने भारतीय लोकतंत्र पर तंज ही कस दिया था। Germany और Pakistan की इस बयानबाजी के बाद विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता Arindam Bagchi ने बयान जारी कर कहा कि वैश्विक समुदाय के सभी ईमानदार देशों की अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद और ख़ासकर सीमा पार आतंकवाद को ख़त्म करने की ज़िम्मेदारी है। विदेश मंत्रालय ने Pakistan का सीधे नाम लिए बगैर कहा कि दशकों से Jammu- Kashmir एक आतंकवादी अभियान का खामियाजा भुगत रहा है, जो अब भी जारी है। भारत ने यह भी कहा कि सीमा पार आतंकवाद के कारण Kashmir में भी और भारत के दूसरे हिस्सों में भी विदेशी नागरिक निशाना बने हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय ने इसके बाद 26/11 मुंबई हमलों का उल्लेख करते हुए कहा कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद और FATF अब भी Pakistan में रह रहे आतंकियों को तलाश रहा है। अपने सख्त संदेश में भारत ने कहा कि जब राष्ट्र स्वार्थ या मतभेद के कारण इस तरह के खतरे को नहीं मानते हैं तो वे शांति के काम को बढ़ावा नहीं देते हैं, बल्कि उसे नज़रअंदाज करते हैं। वे आतंकवाद के शिकार लोगों के साथ घोर अन्याय भी करते हैं। जाहिर है, भारत ने Germany की विदेश मंत्री की सभी बातों को अस्वीकार कर दिया है। आश्चर्य इस बात का है कि उन्होंने Pakistan में पल रहे आतंकियों और cross-border terrorism के बारे में कुछ भी नहीं कहा।
हम देखते हैं कि एक पैटर्न सा बन गया है। पहले एफ सिक्सटीन पैकेज की घोषणा, फिर अमेरिकी राजदूत द्वारा पीओके को एजेके कहना और अब Germany का बयान आया है। यह कहना गलत नहीं होगा कि ज़्यादातर यूरोपीय देश विदेश नीति का संकेत अमेरिका से ही लेते हैं। भारत की रूस यूक्रेन संघर्ष में स्वतंत्र विदेश नीति अमेरिका और पश्चिमी देशों को कतई रास नहीं आ रही है। पूर्व विदेश सचिव कंवल सिब्बल ने क्या खूब सवाल किया है कि Germany को Kashmir में कोई भूमिका और जिम्मेदारी किसने दी है। Germany को हमारे क्षेत्र में खुद को बड़ी ताकतवर हस्ती मानने की जगह यूरोप में अपनी गिरती स्थिति के बारे में चिंता करनी चाहिए। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए और हाँ, इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।